हेलो गाइज गुड मॉर्निंग जेसी क्रश्णा कैम छो कैसे है वो आप लोग आज ममी ने नास्ते में हमारी ठोकला बनाया कल के मैच में इंडिया बहुत बुरी तरह से हार गया पाकिस्तान के सामने लेकिन कोई बात नहीं खेल है खेल को खेल की तरह लेते और क्या वैसे भी और यहां से घर से बोलना बहुत इजी है कि ये करो वो करो लेकिन जब पीच पे जो खेल रहे वो तो उसे ही पता होगा लेकिन यहाँ पे भी कल वीरात कोली ने बहुत अच्छा अपना कैप्टनिक पारी खेली थी वो हमें भुलना नहीं चाहिए वीरात कोली is always king of our heart अभी मेरे एक दोस्त को थोड़ा काम है इसलिए में उसके साथ बाहर जा रहा हूँ तो अभी मैं आपको सूरत का थोड़ा व्यू दिखाता हूँ गुड मॉर्निंग मम्मी गुड मॉर्निंग आज मम्मी हमें एक सूवीचार सुनाएगी चलिए तो सूवीचार सुनते आज का कौन कहता है कि इंसान खाली हाथ आता है और खाली हाथ जाता है ऐसा नहीं है इंसान बाग्या लेकर आता है और कर्म लेकर जाता है अभी मपी ने बहुत मस्व गोल्डन लाइंस दीए, कि आदमी खाली हाथ आता है और खाली हाथ जाता है, ये बात सही है, लेकिन आदमी जो करमा करता है ना, वो भी वो साथ में लेके जाता है, अभी शाम के पास बज़ रहे हैं और मैं भी टेरेस पर आथा तो देखा एक्टम क्लावडी वेधर है तो मैं अभी आपके लिए थोड़े क्लावडी वेधर के शौट रेकॉर्ड करता हूँ कि यह हमारा बिहाइंड दा सीन इसका कि इसे बोलते है डेसी जुगाड अभी डैनिश भाई अपनी सेल्फी ले रहे हैं उनको अभी अब व्लॉग की चैनल चालू करने इसके लोग अभी सेरी ट्रेनिंग ले रहे हैं कि मैं कैसे व्लॉग के लिए सेट अप करूंगा करें कि लोग में आप लोगों के बहुत मस्किश पिले जाने वाला हूं कल सुभ मैं जॉग के लिए यह पे लेग गाडन आप जाने वालों लेग गाडन वैसे तो कतर गाम में सबसे बड़ा दान हैं तक मुझे पत है मैं दस साल से तो वहां पे जाई रहा हूँ लेकिन वहां का भी रिनोवेशन हुआ था कुछ उसके बाद अभी उसको फिर से उपन किया इसी साल में भी उपन हुआ तो देखते हैं वहां पे क्या कुछ चेंजिस हुए रा कैसा है वह गाडन तो कल हम अभी में होटल पर आज का डिनर लेने के लिए जा रहा हूँ तो मैं यहां यह वह बहुत फेमस होटल है बॉंबे प्राव भाजी करीब 25 यह पूरा नहीं होटल है चलिए आज मैं आपको बहां पे लिखे चलता हूँ कि अेर हम इने एके शोने के वोटल EAST EMA में अभी प्राव匡य में कहां तो कि अयाусов को बहुष्वलार रास्टा यह बहारे है थिए बहुत करीचिता चराव सकत्यार गरास्चराण सायाम कि यह हमारी डी से अभी चेंच और यह अभी आ गया यह मंचुरियान भाजी पाव सलाड आज की पाड़े बॉंबे पाव भाजी की स्पेशलीटी है पाव भाजी जो करीब 25 यह पूरानी रेस्टारंट है लेकिन उसका टेस्ट एवन है दीदी जा रही है तो बाई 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 आप लोगों का इतना प्यार देने के लिए शुक्रिया कल एक नए व्लोग में मिलते हैं कल मैं आपको लेक गाडन दिखाऊंगा कतार गाम का जो यहां पर सबसे बड़ा गाडन है चले तो कल एक नए वीडियो में मिलते हैं तब तक लाइक कीजिए शेर कीजिए सब्सक्राइब कीजिए